Hello everyone, welcome to this YouTube channel. स्वागत है आपका इंपॉर्टेंट general knowledge के इस सेशन में। तो इस वीडियो में मोस्ट इंपॉर्टेंट general knowledge हम लोग कवर करेंगे। तो अगर आप किसी भी competitive exams का तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, पहला क्वेश्चन दिया गया है, कार्य का मात्रक क्या है। कार्य जिसको हम लोग इंग्लिश में वर्क के नाम से जानते हैं, तो उसका यूनिट पूछा जा रहा है, ठीक है, कि उसका यूनिट क्या है, कार्य का यूनिट क्या है वो आपको बताना है। तो ऑप्शन आपके सामने है, अगर आंसर पता होगा तो आप आंसर भी लिखते चलिएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए है जूल, ऑप्शन बी है न्यूटन, ऑप्शन सी है वॉट और ऑप्शन डी है डाइन। तो अगर कार्य की मात्रा की बात करें तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, जूल, ठीक है। क्या हो जाएगा? जूल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग डिस्कस कर लेते हैं कि देखिए क्या होता है कि अगर हम किसी वस्तु पर बल लगाते हैं, ठीक है, तो उसका बल यानी कि कार्य करते हैं, ठीक है, तभी तो कोई कार्य होता है। जब हम उस पर बल लगाते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, उसको जब विस्थापित करते हैं तभी कार्य होता है। मान लीजिए कि कोई यहाँ पे एक बॉक्स है, ठीक है, ये बॉक्स है, जब हम इस पर इधर से फोर्स लगाएंगे और ये बॉक्स यहाँ से यहाँ चला गया, ठीक है, यानी कि वो क्या कंसिडर होगा कि हम लोग कोई वर्क डन हुआ है, यानी कि कोई कार्य हुआ है। तो उसका ही यूनिट आपसे पूछा गया जो कि क्या होगा, जूल हो जाएगा, ठीक है, जिसके हम जिसको हम लोग संक्षेप में जे से भी जानते हैं, जे से निरूपित करते हैं। और अगर बात करें एक जूल का, तो एक जूल किसके बराबर होता है, तो एक जूल होता है वन न्यूटन मीटर के, एक जूल एक न्यूटन मीटर के इक्वल होता है। तो ये चीज़ आप नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष मात्रक है, यानी कि प्रकाश वर्ष पूछा जा रहा है कि किस चीज़ का मात्रक है, किस चीज़ का यूनिट है। तो प्रकाश वर्ष अगर आपको पता होगा तो ज़रूर बताइएगा। तो ऑप्शन आपके सामने है, ऑप्शन ए है दूरी, ऑप्शन बी है समय, ऑप्शन सी है प्रकाश और ऑप्शन डी है धारा, ठीक है। तो सही आंसर की अगर हम बात करें तो इसका सही आंसर क्या हो सकता है, तो ऑप्शन ए, यानी कि जो प्रकाश वर्ष है इसका इस्तेमाल किया जाता है दूरी को नापने के लिए, यानी कि ये दूरी का मात्रक है। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, अगर प्रकाश द्वारा एक वर्ष में तय की गई दूरी को एक प्रकाश वर्ष कहते हैं। तो प्रकाश वर्ष किसे कहते हैं कि अगर जो प्रकाश है यानी कि जो लाइट होता है वो एक साल में जितना भी डिस्टेंस तय करता है, ठीक है, तो लाइट का स्पीड सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि स्पीड ऑफ लाइट क्या होता है, यानी कि प्रकाश का चाल क्या होता है। तो प्रकाश का चाल होता है three into ten to the power eight metre प्रति सेकेंड, यानी कि पर सेकेंड इतना ट्रेवल करता है। अगर आप इसको क्या करें कि एक साल में कितना दिन, दिन होता है, मान लीजिए तीन सौ पैंसठ दिन होता है और एक दिन में चौबीस घंटा होता है, ठीक है, एक दिन में कितना होता है, चौबीस घंटा, और चौबीस घंटा को फिर हम लोग क्या करेंगे, उसको मिनट में बदलेंगे, फिर सेकेंड में बदलेंगे। तो इस तरह हम लोग क्या करेंगे, उस डेटा को फाइंड आउट कर लेंगे कि प्रकाश वर्ष क्या होता है, ठीक है। तो अगर इसकी बात करें तो एक प्रकाश वर्ष किसके इक्वल होता है, तो डायरेक्ट हम लोग यहाँ पे नोट डाउन कर लेते हैं कि एक प्रकाश वर्ष, एक प्रकाश वर्ष किसके बराबर होता है? तो ये बराबर होता है 9.46, यानी कि नौ दशमलव चार छः गुने दस के पावर पंद्रह मीटर, ठीक है। ये इसके इक्वल होता है, किसके इक्वल होता है? इसके इक्वल होता है। या क्या है, एक खगोलीय दूरी को मापने की सबसे बड़ी इकाई। और देखिए एक और चीज़ है, एक पार्सेक होता है, यहाँ पे तो हम लोग पर, पर, प्रकाश वर्ष का बात कर रहे हैं, एक लाइट ईयर, ठीक है, और इसको इंग्लिश में बोलते हैं। और इससे भी बड़ा एक होता है एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट, इससे छोटा होता है, उसके बाद से लाइट ईयर आता है, उसके बाद से होता है पार्सेक। और जो पार्सेक होता है, ठीक है, पार्सेक की बात करें तो ये सबसे बड़ा यूनिट होता है, ठीक है, ये सबसे बड़ा यूनिट होता है, ठीक है, लार्जेस्ट यूनिट होता है, ये लार्जेस्ट यूनिट होता है। ये आपको नोट डाउन कर लेना है। तो प्रकाश वर्ष के बारे में आपको बता दिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में कौन सी मात्रा जड़त्व का माप है? जड़त्व यानी कि इनर्शिया के बारे में आप लोग सुने होंगे, तो उसके बारे में ही पूछा जा रहा है कि उसका माप कौन सा है। तो ऑप्शन ए है वेग, ऑप्शन बी है त्वरण, ऑप्शन सी है द्रव्यमान और ऑप्शन डी है भार। तो सही उत्तर ऑप्शन सी हो जाएगा द्रव्यमान, ठीक है। द्रव्यमान को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? तो मास बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मास बोलते हैं, ठीक है। तो करेक्ट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। द्रव्यमान क्या होता है कि किसी पदार्थ का वह मूल गुण है जो उस पदार्थ के त्वरण का विरोध करता है, यानी कि जो उसका त्वरण है उसका वो विरोध करता है। अगर सरल भाषा में द्रव्यमान से हमें किसी वस्तु का वजन और गुरुत्वाकर्षण के प्रति उसके आकर्षण या शक्ति का पता चलता है। तो इतना चीज़ बता दिए। अगला क्वेश्चन दिया गया है, निम्नलिखित में से समय का मात्रक क्या नहीं है? यानी कि इसमें पूछा जा रहा है कि समय का मात्रक, तो समय का हम लोग बहुत सारे यूनिट में बात करते हैं तो कहते हैं जैसे सेकेंड, मिनट, घंटा, ऐसे दिन, महीना, साल, ठीक है, दशक। तो इसी तरह पूछा जा रहा है कि कौन सा समय का नहीं है। तो पहला यहाँ पे अधिवर्ष दिया गया है, दूसरा चंद्र माह, तीसरा प्रकाश वर्ष और डी है ऑप्शन है इसमें से कोई नहीं। तो जरा सा आप गौर करेंगे, पीछे का अगर क्वेश्चन आप ध्यान से देखे होंगे तो आप इजीली इसका आंसर बता पाएंगे। तो सही की आंसर की बात करें तो ऑप्शन सी हो जाएगा प्रकाश वर्ष, क्योंकि अभी हम लोग प्रकाश वर्ष के बारे में जब बात किए थे तो प्रकाश वर्ष में हम लोग क्या देखे थे कि प्रकाश वर्ष जो क्या किस चीज़ का मात्रक है, तो ये मात्रक है दूरी का, दूरी नापने का काम आता है। लेकिन हम लोग का तो यहाँ पे समय का बात हो रहा था, तो बाकी चीज़ क्या था, समय नापने का था, ठीक है। तो ये क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे नहीं पूछा गया था। अगला क्वेश्चन दिया गया पार्सेक इकाई है। तो पार्सेक के बारे में पूछा जा रहा है कि पार्सेक किस चीज़ का इकाई है। तो पार्सेक के बारे में भी हम बताए थे थोड़ा देर पहले उसी क्वेश्चन में। ऑप्शन ए है दूरी का, ऑप्शन बी है समय का, ऑप्शन सी है प्रकाश की चमक का और ऑप्शन डी है चुंबकीय बल का। तो इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, जल्दी से कमेंट कीजिए, ठीक है, जल्दी से कमेंट कीजिए वीडियो को पॉज करके, क्योंकि हम बताए हैं थोड़ा देर पहले। तो चलिए देखते हैं इसका सही आंसर। तो ऑप्शन ए हो जाएगा दूरी का। बताया कि दूरी नापने का सबसे बड़ा इकाई है, सबसे बड़ा इकाई है, ठीक है, सबसे बड़ा यूनिट यही है, ठीक है, क्या, तो पार्सेक। तो इसको आप नोट डाउन कर लेंगे तो करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा, ठीक है। समय को हम लोग किस चीज़ में नापते हैं, तो सेकंड में। प्रकाश की चमक यानी कि लुमिनस इंटेंसिटी, उसको हम लोग किस में नापते हैं, कंडेला में। और चुंबकीय बल मैग्नेटिक फोर्स, उसको हम लोग किस चीज़ में नापते हैं, तो एक मैग्नेटिक एक वेबर होता है और एक टेस्ला होता है, ठीक है। तो टेस हम लोग वेबर में नापते हैं, ठीक है। अगला दिया गया निम्नलिखित में से कौन सा एक सुमेलित नहीं है, यानी कि जो मतलब सुमेलित यानी कि पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन सा सही मिलान नहीं किया गया है, ठीक है। तो नहीं वाला ध्यान दीजिएगा। तो ऑप्शन ए है डेसिबल ध्वनि का इकाई, तो अगर ऑप्शन बी है अश्व शक्ति, शक्ति का इकाई, ऑप्शन सी है समुद्री मील यानी कि नौ संचालन में दूरी का इकाई, और ऑप्शन डी है सेल्सियस उष्मा की इकाई। तो जो डेसिबल होता है, देखिए अब चलिए इसका करेक्ट आंसर देख लेते हैं। उससे पहले देखिए जो डेसिबल यानी कि जो हम लोग जो साउंड होता है ना, तो साउंड का यूनिट क्या होता है, डेसिबल होता है, ठीक है। साउंड का यूनिट डेसिबल होता है, तो यहाँ पे तो ये करेक्ट हो गया। अश्व शक्ति जिसको हम लोग इंग्लिश में हॉर्स पावर बोलते हैं, तो हॉर्स पावर पावर यहाँ से आप देख सकते हैं शक्ति, शक्ति यानी कि शक्ति का इकाई है, तो इसे ये भी सही दिया गया है। समुद्री मील यानी कि समुद्री मील कैसे नापते हैं, तो जब हम लोग नौ संचालन करते हैं यानी कि जो नौका चलाया जाता है तो उस दौरान जो हम लोग यूज करते हैं जिस चीज़ का, उस जो इकाई का, उसको क्या बोलते हैं, समुद्री मील बोलते हैं, तो ये भी सही है। तो यहाँ पे तीन सही है, तो जाहिर सी बात है कि ऑप्शन डी क्या हो जाएगा, यहाँ पे सही नहीं है, यानी कि करेक्ट आंसर हमको सही नहीं वाला बताना है, सेल्सियस। तो सेल्सियस आप थोड़ा सा देखेंगे तो ये कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है कि यहाँ पे उष्मा दिया गया है, ठीक है। करेक्ट आंसर तो डी हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे उष्मा दिया गया है तो आप सोचेंगे उष्मा का है तो सेल्सियस होता है, टेम्परेचर हम लोग नापते हैं। तो देखिए यहाँ पे कन्फ्यूजन ये होता है कि एक होता है हीट और दूसरा होता है टेम्परेचर, ठीक है। दूसरा क्या होता है, टेम्परेचर। तो हीट का मतलब होता है उष्मा, हीट मतलब क्या होता है, उष्मा, ठीक है, उष्मा। जबकि टेम्परेचर का मतलब होता है तापमान। तो तापमान का हम लोग प्रयोग नापने के लिए हम लोग क्या करते हैं, डिग्री सेल्सियस का यूज करते हैं या डिग्री फ़ारेनहाइट का या फिर केल्विन का, ठीक है। तो ये आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे उष्मा दिया था इसलिए ये गलत हो जाएगा, तो हम लोग को सुमेलित नहीं वाला बताना था जो कि सही सुमेलित नहीं था। अगला क्वेश्चन दिया गया है ल्यूमेन किसका मात्रक है, तो ल्यूमेन का बात हो रहा है, ठीक है। ल्यूमेन अभी अब अभी थोड़ा सा पहले हम बोले थे, ठीक है, तो आप बता सकते हैं आसानी से। तो ऑप्शन ए है ज्योति तीव्रता का, ऑप्शन बी है ज्योति फ्लक्स का, ऑप्शन सी है उपरोक्त दोनों, और ऑप्शन डी है इसमें से कोई नहीं। तो आप ज़्यादा चालाकी मत कीजिएगा कि ये नहीं कि इसमें से कोई नहीं और उपरोक्त दोनों दिया है तो किसी को भी हम लोग चूज कर लेंगे, नहीं। इसका सही आंसर अगर हम देखें तो करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा, ज्योति फ्लक्स, ठीक है। ज्योति मतलब होता है लुमिनस, लुमिनस इंटेंसिटी, ठीक है, लुमिनस फ्लक्स, ठीक है, लुमिनस फ्लक्स। एक होता है लुमिनस इंटेंसिटी, लुमिनस फ्लक्स, तो इसका ल्यूमेन यूज करते हैं इसको नापने के लिए, ल्यूमेन, ठीक है। और होता है और ज्योति तीव्रता को नापने के लिए हम लोग कंडेला का यूज करते हैं, किसका, कंडेला, जिसको ल्यूमिनस इंटेंसिटी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इंग्लिश में, लुमिनस इंटेंसिटी, ठीक है, लुमिनस इंटेंसिटी बोलते हैं। तो ये चीज़ आपको नोट डाउन कर लेना है। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग, जय हिंद।